हे भुआ हे आरुएक पात बजह भबाद आरे आरुएक पात फुआ हालो एब्रीवन गुड मॉर्णिंग विल्कम बेक तो आज चैनल वर्शनी तीवारी ब्लॉगर तो कैसे हो आप सब आज मैं सुबह सुबह अपने घर से निकल पड़ी हूं चलो देखती हूं कहां हम लोग जाते हैं घर की जो हमारी कुल्देवी है ना वहां जा रहा है दर्शन करने हम लोग यह देखो हम है और ननद है मेरी इनको त्रचानी रहे हूं आप लोग जो हमारे भावी के चैनल पर नए है ना तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहे हूं कि आप जो है इनके आप लोग बनाएंगे आप लोग जो है और फैमली आगे है सारी बच्ची कितना नजारा कैसा है चलो दिखाती हूं पर कमल होता है हमारे पति लेजी की जाओ आज कमल देखके आओ तो वैसे मैं सहर में तो देख़ी हूं मुंबई में मिलता है उस्ता फूल लेकिन गाओ में अमने नहीं देखा है नहींけれ मायके में है तो सफुराल में यहा है तो है स जबेंड बोले की जाओ अज फैमली भी बोलने लगी कि जाओ घूम के आओ, तो वही हम लोग निकल गए हैं, हमने सुचा, चलो, वैसे हम लोग खुल देगी का दर्थन भी कर लेते हैं, और हम लोग घूम भी लेते हैं, तो चलो, देखते हैं, कहा है, वैसे में पहजानती तो हूँ नहीं, इसलिए बुवा साथ से पूछो होता है, तो यह देखो, मेरी बुवाब सभी को बता रही है, यहाँ पर, कमल का फूल, चलो, हम आपको आगे दिखाते हैं, कहा पर है, इसकी कली लगी है, बड़ दिखनी रहा है, यह देखो यहाँ का विव कैसे है, किस का फूल है, अच्छा क्योड़ फूल, अच्छा का म अच्छा यहां पर सब लोग आके तोड़ लेते हैं बहुत बड़ा-बड़ा होता है क्या होता है केवल गट्टा होता है केवल गट्टा काला काला रहेगा अभी जो च्छता लेगा जब फूलेगा उसमें हरे-हरे भी अलगेंगे उसके दा में हरे-हरे अच्छा लगता है तो चलो गाईज और आपको दिखाते हैं यहां पर यह बहुत बड़ा जो है हम लोग ताल घूमने है बहुत बड़ा ताल है और यह देखो बहुत ही बड़ा ताल है और यह देखो बहुत बड़ा ताल है हम लोग इसको घूमने आते हैं एक कोस में पूरा फैला है अच्छ तो आप गाईज देख से तो यहां पानी नहीं है इसको घूमने पर देखने हैं तो अभी यहां पर पास में ही एक गाउँ है ओपर केवट लोग रहते हैं तो यहां पर दो यहां पर आप मचली पालन करने लगे हैं गवर्मेंट से लेके भाड़े पर तो यहां पर मचली भी यह लोग पालते हैं और चोटी-चोटी मचली यह इसके अंदर हैं आप आज से देखेंगे ना तो दिखती तो नहीं है वैसे इतनी बड़ी तो है नहीं बच्चे हैं और चलो मैं आपको दिख नहीं रहा उतना अच्छे से बर इसमें घ्लू भाड़े लोग रहते हैं और यहां पर ना बहुत ठंडा लग रहा है बहुत ठंडी-ठंडी ह। उपर से धूप है और नीचे से हवा है ठंडी ठंडी चल रही है तो यह देखो यह जो जलकुंभी है ना इसका फूल जो बहुत ही अच्छा लग रहा है चलो मैं आपको और पास में ले चलती हूं देखती हूं नेट जो मैं बोल रही दिखाई देता की नहीं तो यह देखो इसमें ना छोटी-छोटी मचलिया है आप देख सकते हूं और यहां पर हवा भी इतनी तेज बहरी पानी में देखो इसकी लहर दिखाई दे रहे और हम लोग पहुच गया है मंदिर तो यहां पर हम लोग अभी फोल तोड रहे हैं यहां पर वैश्ण भी हैं जान भी हैं इसके बाद हम लोग चलेंगे मंदिर में दर्शन करने तो आप लोग वीडियो को देखे और इंज्वाय कीजिए यहां पर दर्शन करने के बाद हम लोग चलेंगे आपको खमल का फूल दिखाने है हार को तोड़ो आपको तोड़ो आ दोनो लोग तोड़ो यहलो तोड़ो पगड़े अपना फूल नीचे गीरत तो चड़ा नहीं सकती उसको कस पगड़ो जानी उसको कस की पगड़ो तोड़ो मैं लट़को मात मैं पकड़े तुम तोड़ो फूल इसका फूल गिरत नीचे नहीं उठाय के की नीचे फूल नहीं चाड़ता अगया का फूल दूद मॉला है कि ता इसका दूदी निकार के लो इसका दूद्र नहीं पिया जाता ता यह बलाए डेरी का पेड़ है साड में यह साड में ना ब्लाक बेड बेरी का पेड हो रहे हो कितना ज्यादा फ़न है इसमें लटक रहा ना बड़ा बड़ा पुलीरो चलो चलते मंदिर है अब चलो चलते हैं इसमस्थ हाँ तो अर पुल तोड़ेटो अर पुल तोड़ेटो लोग फूल जह हाँ पर तो फूल जदो एलो आजाओ चलो चड़ाओ बैरी दीदी उने को बैरी फोर्ट भी है रुको रुको चान भी यही रिकार्डिंग कर लो तब लेखें तो गाइस यहां पर हम लोग फूजा कर चुके हैं और हमारे पजिदेव भी आ गए थे बच्चों को देखने कि बच् पूज गया कि नहीं आसाने से तो हम लोग फाइली फूजा कर लिए हैं तो अब हम आपको ले चलते हैं कमल दिखाने का फूल तो यह पूरा कमल का जो है तलाब है कमल के फूल का तलाब है पूरा और यहां पर आपको निजरोल वाइस सुनने को मिलेगी जो पक्षियां देख रहे हैं लेकिन बहुत ही खूबसूरत लग रहा था बहुत अच्छा तहां से जाने के बाद मेरा तो मनी नहीं कर रहा था कि मैं घर आओं क्यूंकि एकदम ठंडी ठंडी हवा भी पह रहे थी और उपर से पच्छी की हावाज और फोल भी जब खिला था बहुत अच् लाके दिये चलो आपको दिखाती है देखिए इसका फूल अभी कैसा पिंक है और कुछ यलो में है कुछ वाइट में है कई कलर के हैं तो यह भी और बड़े होते हैं अभी तो छोटे छोटे हैं एक बार खिलते हैं फिर बंद हो जाते हैं फिर सुबर मॉर्णिंग में खिल होते हैं ऐसे करके नहीं बहुत बड़ा होता है फूल तो आपको गाईज यह देखो कैसे लगा हमारा ब्लॉग प्लीज बताएगा जरूर और यह रहा कमल का फूल यह रहा इसका किवल गट्टा जो हमारी बुवजी बता रहे थी तो यह है कि उसका किवल का गट्टा यह जादा से जादा शेयर भी करना और हम आपको जो है अपने इंस्टा की आड़ी दे देंगे तो अगर आपको हमारा रिल्स देखना पसंद है तो आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फालू कीजिए और उसे शेयर भी कीजिए चलो मिलते हैं आप से अपने नई वीडियो तब